हमारे देश में कोरोना महामारी थोड़ी सी कम पड़ रही है। अभी जो अभी के सिचुएशन जो हैं वो कहीं ना कहीं हमें इंडिकेट कर रही हैं कि जो कोरोना है वो हमारे यहाँ थोड़ा सा कम पड़ने लगा है, अपनी जो पीक लेवल है वो नीचे आने लगा है। लेकिन कोरोना के कम होने के साथ ही एक नई बीमारी बढ़ने लगी है देश में, जो है black fungus, या फिर उसे दूसरे एक नाम से जानते हैं mucormycosis या फिर black fungus, दो दो नामों से जानते हैं। म्यूकर का मतलब भी होता है फंगल्स और माइकोसिस का मतलब होता है फंगल इन्फेक्शन। तो कुल मिला के इसका मतलब होता है फंगल इन्फेक्शन, ठीक है। तो ये ये बीमारी होती क्या है, कैसे आती है और क्या इसके इफेक्ट होते हैं, कैसे सही होती है, इस पूरे वीडियो में जानेंगे। लेकिन पहले समझते हैं mucormycosis या फिर black fungus होता क्या है। तो पहले इसके पहले एक स्टोरी, छोटी सी है स्टोरी। एक मुंबई में एक महीने पहले लगभग एक पेशेंट डॉक्टर के पास आया और जिसे आंखों के पास दिक्कत थी, मतलब जलन टाइप की हो रही थी और इन्फेक्शन टाइप का दिख रहा था, ठीक है। उसे डॉक्टर्स ने पढ़ा तो पाया कि वो फंगल इन्फेक्शन है, मतलब उसके बारे में जो स्टडी की तो देखा वो फंगल इन्फेक्शन है। और फिर उसके बाद उस पेशेंट की, मतलब उस पेशेंट को आ, सही करने के लिए डॉक्टर को उसकी आंखें निकालनी पड़ गई, मतलब जान बचाने के लिए उसकी आंखें निकालनी पड़ गई। तो ये है mucormycosis या black fungus का इफ़ेक्ट क्या हो सकता है। Black fungus होता क्या है, ये सारी चीज़ जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि फंगस फंगस आपको पता है कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। फंगस आपको सॉइल में मिल सकते हैं, डिकेइंग फ्रूट्स में, मतलब जो ख़राब हुए सड़े हुए फ्रूट्स होते हैं उनमें, सब सड़ी हुई सब्जियों में मिल जाते हैं। हमारे नाक में जो म्यूकस होता है उसमें होता है, ठीक है। तो नोज़ या म्यूकस जो होता है नाक का, जो कफ होता है टाइप का, वो उसमें भी म्यू काफ़ी हद तक फंगल इन्फेक्शन। फंगल आप जानते हैं कि नॉर्मली घर पे सब्जियाँ रखे होते हैं तो उसमें सफ़ेद फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद ये इफ़ेक्ट कहाँ कहाँ पे करता है वो जानते हैं। तो इफ़ेक्ट ये किन किन चीज़ों को कर सकता है, ये हमारी स्किन को इफ़ेक्ट करता है क्योंकि इन, इन्फेक्शन होगा ऑब्वियसली, ठीक है। दूसरी चीज़ लंग्स को इन्फेक्ट करता है, ये आइज़ को इन्फेक्ट करता है। साइनसेस, साइनसेस क्या होती है, हमारे नाक एक दो बड़े बड़े, मतलब थोड़े से बड़े ऐसे हॉलो स्फीयर्स टाइप के होते हैं। हॉलो स्फीयर मतलब खोखले गोले होते हैं हमारे आ, नाक के पीछे जस्ट। तो उनमें क्या होता है, उनमें हवा इकट्ठे होती है तो उन्हें बोलते हैं साइनसेस। इन सब में इन्फेक्शन पहुंचाता है, ठीक है। इसकी मॉर्टेल मॉर्टेलिटी रेट जो है, यानी मृत्यु दर है, ठीक है। मॉर्टेलिटी रेट मतलब मृत्यु दर, इससे जो मृत्यु दर है वो लगभग फिफ्टी परसेंट है, मतलब फिफ्टी परसेंट लोग इससे जो बच नहीं पा रहे हैं अभी फ़िलहाल। इसकी जो मॉर्टेलिटी रेट है वो फिफ्टी परसेंट है। अब ये होता कैसे है, ये कैसे होता है समझते हैं पहले। कोविड पेशेंट को इम्यूनिटी ऑब्वियसली वीक होती है उसकी, ठीक है। वीक इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने के लिए क्या किया जाता है, उसको लगाए जाते हैं इंजेक्शन। और वो कौन से इंजेक्शन होते हैं, आपने बहुत ज़्यादा इसके बारे में सुना होगा। वो इंजेक्शन इंजेक्शन होता है आपका रेमडेसिविर, रेमडेसिविर एक इंजेक्शन होता है, ये हमेशा मतलब पेशेंट को लगाया जाता है रेमडेसिविर इंजेक्शन। रेमडेसिविर इंजेक्शन लगाने से क्या होता है, हमारी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है। रेमडेसिविर हमें कोरोना से नहीं लड़ता, वो हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग करता है और ये इम्यूनिटी इस टाइप से स्ट्रांग करता है। कोरोना एक आरएनए वायरस होता है, RNA ribose nucleic acid, RNA का फुल फॉर्म होता है और आरएनए वायरस होता है। तो ये जो रेमडेसिविर है जब यूज़ किया जाता है तो ये कुछ जाली मतलब फेक जो है आरएनए को डेवलप कर देता है। अब क्या होता है कि हमारी इम्यूनिटी काफ़ी स्ट्रांग हो जाती है, तो जब वायरस आता है हमारी बॉडी के अंदर तो जो काफ़ी ज़ोर से हमारी जो इम्यूनिटी है वो के साथ फाइट करने लगती है। ठीक, जब वो फाइट करती है बहुत स्पीड में तो <clears throat> अब लेकिन जब फाइट करती है तो ऑब्वियसली जब इम्यूनिटी हमारी, जब जैसे फीवर आता है हमें तो क्यों आता है, क्योंकि हमारे बॉडी में कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं जो इफ़ेक्ट करती हैं। कोरोना वायरस भी वैसी ही सेम चीज़ है, तो वो आता है तो हमारे बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होती है, हमारी इम्यूनिटी उससे लड़ती है। ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें और समझते हैं इसके बारे में। तो जब रेमडेसिविर यूज़ कर ली जाती है हमारे बॉडी में तो कोरोना जब है वो होता है तो वो आ, हमारी इम्यूनिटी में जो यूज़ किया जाता है एक डेक्सामेथासोन, एक इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। ठीक है, इम्यूनिटी को कम करने के लिए एक, जब क्योंकि वो ड्राइव बहुत स्पीड में हो जाती है, जो रेडियो इम्यून सिस्टम की जो ड्राइव होती है बहुत स्पीड में होने लगती है, तो उसे कम करने के लिए, इम्यून सिस्टम की जो ड्राइव है उसे कम करने के लिए एक इंजेक्शन की स्टेरॉइड हार्मोन्स जो आप सुने होंगे, स्टेरॉइड हार्मोन्स का इंजेक्शन एक यूज़ किया जाता है, डेक्सामेथासोन बोलते हैं। डेक्सामेथासोन एक इंजेक्शन है जो इम्यून सिस्टम को कम करता है, मतलब उसकी जो ड्राइव है जो बहुत स्पीड में इम्यून सिस्टम वर्क कर रहा है उसे थोड़ा सा कम करने की कोशिश करता है। लेकिन डॉक्टर्स जो हैं वो इम्यून सिस्टम कम करने के लिए क्या करते हैं, कई सारे इंजेक्शन लगाते जाते हैं, आ, लगा रहे हैं इस टाइम पे। तो दिन में दो तीन चार जितने मन होता है इतने रेमडेसिविर और फिर उसके बाद फिर डेक्सामेथासोन लगाते चले जाते हैं। इससे क्या होता है कि हमारी जो बॉडी की इम्यून सिस्टम होता है, इम्यूनिटी इम्यूनिटी होती है वो वीक होती जाती है और बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, और इतना वीक हो जाती है कि कोई भी छोटी सी बीमारी भी हमें हो सकती है आसानी से। समझते हैं इसे थोड़ा सा। जो फंगस होता है वो बिल्कुल नॉर्मल आपके इस बॉडी में आते हैं, हम बहुत सारे होते हैं, और फंगल इतना ज़्यादा वीक होता है कि इसे हमारा पसीना ही मार देता है। इतना ज़्यादा वीक होता है फंगस कि इसे हमारी जो पसीना है वही उसके लिए इनफ दवा है, वही उसके लिए ख़त्म कर सकता है फंगस को। लेकिन चूँकि जब ये आ, हमारी इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, बहुत हद से ज़्यादा वीक होने लगती है इम्यूनिटी सिस्टम, तो क्या होता है कि जब हमारे शरीर में जो छोटा सा भी फंगस भी हमारे बॉडी में इफेक्ट कर जाता है, जो हमारे नोज़, लंग्स, आईज या साइनसेस में चला जाता है। साइनस या साइनसेस दो होते हैं तो साइनसेस, ठीक है। मोर्टेलिटी रेट में बनता है फिफ्टी परसेंट होता है। तो ये ऐसे होता है black fungus. अब ये चूँकि फंगस हमारे बॉडी में गया तो ये हमारे इन्फेक्शन ऑब्वियसली फंगस और हमारी हमारी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग होती नहीं है कि उसे फाइट कर सके black fungus से या फंगस से फाइट कर सके, तो इसलिए हम हम उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा पीड़ित होते हैं। और हमारे देश में ऐसे कई सारे ऐसे अभी तो लेटेस्ट की न्यूज़ है कि दिल्ली और दिल्ली और पंजाब दोनों ने black fungus को भी महामारी घोषित कर दिया है। ये एक मतलब कोरोना के बाद मुझे लगता है सबसे ज़्यादा लोग इसकी डेथ हो रही है, इसकी मोर्टेलिटी रेट भी फिफ्टी परसेंट, कोरोना की तो इतनी थी ही नहीं, कोरोना तो जानलेवा बीमारी नहीं थी, ये तो पूरा या तो आंखें निकलवाओ तो बॉडी का वो पार्ट गायब कराओ या बाई मिस्टेक जिसको भी होता है उसे। तो प्लीज़ इससे थोड़ा सा बच के रहिए। कोरोना आपको हुआ है तो आप अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को अगर हो चुका है तो जो, हाँ लेकिन एक चीज़ ये अच्छी चीज़ है कि ये सबको नहीं होता। जो black fungus है ये छुआछूत की बीमारी नहीं है, किसी सबको नहीं हो सकती black fungus, ये सिर्फ उन्हीं लोगों को होगी जो कोरोना पेशेंट थे अभी तक, मतलब कोरोना पेशेंट हो चुके, कोरोना से सही हो चुके हैं, उन लोगों के लिए ख़तरा है, सबके लिए नहीं है। तो आप परेशान मत होइए कि सबको हो सकता है, तो ये सबको नहीं हो सकता, सिर्फ उन्हीं लोगों को होगा जो कोरोना पेशेंट थे, जो सही हुए हैं कोरोना से अभी हाल ही में, ठीक है। और इसको सही करने इसमें होता क्या है, इस, मतलब और क्या क्या होता है, तो इसमें नोज़ ब्लीडिंग हो सकती है, black fungus में नोज़ ब्लीडिंग हो सकती है, स्वेलिंग आ सकती है हमारे बॉडी नोज़ वगैरह पे और भी पार्ट्स में पेन होता है वहाँ पे, आइज़ या आइज़ का आइज़ लॉस हो सकता है या विज़न लॉस हो सकता है, मतलब हमारी विज़न लॉस हो सकता है, ठीक है। इसके लिए सही करने के लिए एक इंजेक्शन आता है, अड़तालीस डॉलर का है, या फिर इंडिया में कन्वर्ट किया, इंडियन करेंसी में कन्वर्ट किया लगभग पैंतीस सौ रुपये का। उसका नाम है एंटी फंगल इंट्रावेनस इंजेक्शन। ये इंजेक्शन लगाया जाता है हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। कई सारी और भी आयुर्वेदिक मेडिसिन भी यूज़ की जाती है जो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकें, बट डॉक्टर अगर आप ऐसा है कुछ तो डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें, ऐसे अपने आप से नहीं। तो आयुर्वेदिक मेडिसिन भी ली जा सकती है जो हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकें। और ये <clears throat> इसको कैसे और भी इसका एक तरीका है सही करने का कि जो राइट डोज ऑफ शुगर केयर, मतलब राइट डोज जो डेक्सामेथासोन की जो है वो राइट डोज लेनी चाहिए। डॉक्टर्स को भी ध्यान देना चाहिए कि इसकी राइट डोज में किसी को भी मत, जितनी मन होती है मत ठोस दो, मतलब पता है उसे सही करना है, लेकिन आप कहते कहते हैं ना किसी चीज़ की अति ख़राब होती है, तो वही सेम चीज़ हुई कि डेक्सामेथासोन की लगा रहे इंजेक्शन, पहले रेमडेसिविर फिर डेक्सामेथासोन, और अब भी एक नई बीमारी बन गई रेमेडिस सॉरी black fungus या फिर माई mucormycosis, ठीक है। राइट डोज इसकी लेनी चाहिए डेक्सामेथासोन की या फिर रेमडेसिविर की। एक प्रॉपर केयर करनी, जिन लोगों को है वो उनको प्रॉपर केयर की ज़रूरत होगी। अगर वो कोरोना से जो भी सही हो रहे हैं लोग, उनको भी अपना रेगुलर प्रॉपर जो शुगर लेवल चेक कराना चाहिए और केयर अपनी खुद की एक डॉक्टर के से कांटेक्ट में रहे परमानेंट। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी महसूस होता है, कोई भी प्रॉब्लम, तो आप प्लीज़ डॉक्टर से कंसल्ट करिए। सो, और बाकी अदर नोटिफिकेशन मतलब ऐसी अदर जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।